Hello Friends, I am Gita and Welcome to Gita Tech Secret So Friends, आज के इस वीडिया में हम बात करेंगे Misho Application से कैसे order book करते So Friends, अगर आपको कोई भी product आपका खुद का हो या आपका कोई customer का है तो आप इसको कैसे book कर सकते हो With cash and delivery या online payment जरिया से आप कैसे order book कर सकते हो तो चलिए आज के इस वीडिया में सीख लेते हैं So सबसे पहले Misho Applications उपन करने के बाद आपको जो भी product है या आप उपर search bar पर इसको search कर सकते हो नहीं तो picture अगर download करके रखे तो picture भी इसको camera जरिया से आप यहां से भी picture को upload करके भी search कर सकते हो नहीं तो आप जो भी आपका customer का जो product है अगर आप विस लिस्ट पर रखते हो तो उसको भी ऐसे आप ब्राउच करके check कर लेना जिस product कर लिए customer का यह आपका पसंद आ गया उसको order करना है तो उसका उपर select करना अब जैसे ही देख सकते हो यहां दो कुर्ती का order आया मेरे लिए तो मैंने वो दो कुर्ती का जो order आया तो इसको मैंने पहले आट टू काट करना होता है पहले इसका size select करना पड़ेगा आपका जो भी customers का या आपका खुद के लिए जो भी product खरीते तो अगर dress है या कोई ready-made कोई चीज मागा रहे तो इसके लिए पहले size जो होता है जो भी medium small जो भी आपको XL डावल XL जो भी size लेता है इसको पहले select कर लेना बाद में आट टू काट कर लेना फिर बाद में इसको जो प्रोशीट करेंगा आपको online cash and deliver ऐसे बहुत से options मिल जाएगा लेकिन अगर यह मैं आज online का बारे बता रहे हूं तो online आपको isolate करने के बाद अगर जो product का प्राइस से 326 तो आप यहां से 100 रुपिस margin लगा सकते हो कि यह पहले से आपको online बोले तो पहले से customer आपको भीजा देता पेशा तो पहले से margin रखके बाद में इसको order book कर सकते हो अगर cash and deliver है तो यहां से आपको customer का margin का साथ भी यहां product डाल सकते हो जिसे की 326 तो आप 426 डालना लेकिन यह online order है तो आप यहां customer का online payment डालने के बाद यहां इसको प्रोशिट करना बाद में customer का address आप टाइप कर लेना फिर यहां आप देख सेकते हो place order पर क्लिक करना अब जैसे यहां place order पर आप देखे नीचे एक option है इसका उपर क्लिक करना आपको यहां से भी show करेगा कि आपका कितना जो customer का जो address है वो सही है नहीं आप जो size भी जो color जो भी select किया थे आप यहां से भी फिर से चेक कर सकते हो फिर आप मैंने यहां Google Pay का option select किया तो आप Google Pay से भी आप से कर सकते हो phone Pay से भी कर सकते हो net banking यहां बहुत सारा options आ जाएगा आपको पसंद हिसाब से कोई भी option आप select कर सकते हो online payment के लिए फिर बाद में मैंने यहां Google Pay किया तो Google Pay का option को पर click करने के बाद इसको भी next करेंगे मतलब प्रोशीट करेंगे अब जिसे इसको प्रोशीट करेंगे बाद में हमारे जो Google Pay का जो password रहता हमको मालूम रहता तो उ हम लग Google Pay phone पर यूज़ करते ना उसका password रहते इसको डाल देते डालना के बाद हमा जो इसका जो प्रैस रहता वह हमारा account से deduct हो जाता जिसी हमारा account से deduct हो जाता तो हमारा order जो है वो confirm हो जाएगा हमारा product जो है प्ले सक्सेस्पुली फ्लेस्ट हो जाएगा और विदिन से प्रड़क्त को ट्राकिंग भी कर सकते हो तो फ्रेंज यह था आज का वीडियो की हम मिश्व अप्लिकेशन से केसे सपिंग करते अगर इस वीडियो आप लोगों आच्छा लगा तो प्लीज फ्रेंज इसको एक लाइक कर दीजिए कमेंट सेयर भी कर दीजिए हमारे चैनल क सबस्क्राइब कर दीजिए आगेने वाले वीडियो देखने के लिए सो फ्रेंज थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो